जाता है। चलिए मूव करते हैं। आज हम लोग सेकंड हम लोग पढ़ने वाले हैं टाइप ऑफ Casting process, ठीक है, जो कि बेसिकली आपका इसमें भी जो mold यूज करेंगे वो कैसा mold रहेगा, टेम्प्रोरी रहेगा, यानी वन टाइम यूज रहेगा। यानी कि मुझे अगर फाइनल प्रोडक्ट को निकालना है तो मुझे mold को ब्रेक डाउन करना पड़ेगा, उसको तोड़ना पड़ेगा। चलिए देखते हैं इसमें करते क्या क्या हैं हम लोग। तो सबसे पहले my dear student, इसमें पहले समझो, फिगर से समझो, बाकी जो लिखा गया उस चीज़ को मैं आप लोग को बता ही दूंगा। सबसे पहले इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक लेते हैं पैटर्न, वो मेरा मेटालिक पैटर्न होता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो, ये मान लेना है कि मेरा मेटालिक पैटर्न है, और यहाँ पे जैसे मेटालिक पैटर्न है, ये मेरा क्या है, मेटालिक पैटर्न है। एक सेकंड, थोड़ा सा ठीक मुझे पेंसिल लेने दीजिए। This is your metallic pattern, ठीक है, ये मेरा क्या है, मेटालिक पैटर्न है, मेटालिक पैटर्न है जो किसका बना हुआ, कास्ट आयरन का बना हुआ है। तो मेटालिक पैटर्न यहाँ पे लिए और मेटालिक पैटर्न को लेने के बाद हम लोग क्या करते हैं, इसको हीट करते हैं, गर्म करते हैं, समझना, ठीक है। पहले मैंने क्या कहा कि भाई सबसे पहले मैंने मेटालिक पैटर्न लिया, मेटालिक पैटर्न लिया, मेटालिक पैटर्न को मैं क्या करूंगा, हीट करूंगा, गर्म करूंगा, ठीक है सर, आपने गर्म करा तो गर्म किया कितना से कितना तक, लगभग साढ़े तीन सौ से लेकर पाँच सौ पचास डिग्री सेल्सियस इसको गर्म करते हैं। ओके, मैंने इसमें गर्म किया, फर्नेस में मान लो, फर्नेस में गर्म करा। गर्म करने के बाद क्या करेंगे, इसको हम लोग dump box होता है, क्या होता है मेरा dump box, देखना यहाँ पे प्रोसेस। सबसे पहले मैंने क्या करा, एक मेटालिक पैटर्न लिया, जो मान लेते हैं मेटालिक पैटर्न कास्ट आयरन का है, उसको मैंने हीट किया। देखो ये हीट किया जा रहा है, गर्म किया, एरो दिखा रहा है ऊपर तरफ, मैं गर्म किया जा रहा है, ठीक है। और ये मेरा पैटर्न है, पैटर्न कितना से कितना तक है वो आप समझ लो। पैटर्न अगर मैं यहाँ पे दिखाऊं आप लोग को तो यहाँ से लेकर यहाँ तक this is your pattern, ये कंप्लीट मेरा क्या है, ये मेरा कंप्लीट मेरा पैटर्न है, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक मेरा क्या है, this is your pattern. तो इस पैटर्न को मैंने गर्म किया, गर्म करने के बाद इसको dump box में क्या करते हैं हम लोग, इसको रख देते हैं dump box. ये देख सकते हो यहाँ मैंने डंप, dump box है। अब dump box में हम लोग इसको रिवर्स रख के और क्लैंप कर देंगे। देखो ये क्लैंप किया जा रहा है, इधर से भी क्लैंप और दोनों तरफ से मैं क्लैंप कर दिया, क्लैंप करके इसको रख दिया। अब dump box के अंदर जो है ना वो मिक्सचर रहता है मटेरियल का। अब ये मोल्डिंग मटेरियल का मिक्सचर रहता है। देखो यहाँ पे मैंने कहा मोल्डिंग मटेरियल, इसका मिक्सचर रहता है। अभी मिक्सचर में क्या क्या रहता है, तो इसमें आपका सिलिका सैंड रहेगा, ठीक है। क्या रहेगा मेरा, सिलिका सैंड रहेगा। एक सेकंड, ये बाइंडर का काम बिल्कुल नहीं करेगा, बाइंडर का काम मेरा फिनोलिक रेजिन करता है। क्या करता है मेरा, फिनोलिक रेजिन करता है। ओके, तो मैं एक काम करता हूँ, पहली बात तो इसको मैं थोड़ा नीचे लिखा देता हूँ, ठीक है। Okay, just a minute, just give me a second, right. तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको थोड़ा सा नीचे ले आऊँगा क्योंकि ये अलग है। ओके, अब सही हो गया, देखना ध्यान से। तो मैंने क्या करा, dump box में रख दिया पैटर्न को। ओके, हॉट पैटर्न को मैंने रख दिया। तो मान लेते हैं कि हॉट पैटर्न अभी मेरा जो हॉट मेटल का पैटर्न है वो ये रहा मेरा, एक सेकंड, ठीक है, यहाँ से लेकर ओके चलो ये मेरा फिल हो ही गया। तो ये देखो ये मेरा पैटर्न था ना, ये पैटर्न को मैंने यहाँ पे रखा। ओके, अब इसको रखने के बाद क्लैम्प कर दिया dump box में। अब dump box के अंदर मेरा क्या है, मोल्डिंग मटेरियल का मिक्सचर है, जिसमें मेरा सिलिका सैंड है। ओके सर, सिलिका सैंड है, और क्या क्या है, मेरा फिनोलिक रेजिन है। अब फिनोलिक रेजिन क्या होता है ना, आप समझना, ये रेसा जैसा होता है जो गर्म होने पे चिपक जाता है। रेसा होता है ना, रस्सी होता है ना, लाइलॉन का रस्सी देखे होंगे, प्लास्टिक का रस्सी देखे होंगे, ठीक है, बाल्टी वगैरह के लिए निकालने के लिए गांव में या फिर बहुत जगह पे यूज किया जाता है, ठीक है। तो वो रस्सी होता है जो गर्म होने के बाद ना आपस में अपने ऑटोमेटिक चिपक जाता है। तो समझ लेना फिनोलिक रेजिन उसी तरह से काम करेगा। अब ये दो तरह का होता है, एक तो हम लोग आपका यूज कर सकते हैं फे-, अ, फेनॉल फॉर्मेल्डिहाइड और यूज कर सकते हैं हम लोग यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड। अब ये दोनों जो होता है ना, वो दोनों मेरा बाइंडर का काम करता है। ये दोनों मेरा बाइंडर का काम करेगा। ये दोनों कैसा काम करता है, मेरा बाइंडर का काम करता है। तो ये दोनों का दोनों जो होता है ना, वो मेरा बाइंडर का काम करता है, बाइंडर का काम करेगा, बाइंडर का मेरा काम करेगा, ठीक है, ओके। फिर उसके अलावा हम लोग अल्कोहल भी इसमें मिलाया जाता है। तो इन तीनों चीज़ों का यहाँ पे मिक्सचर होता है, जो कि ग्रीन कलर से आप देख रहे हो ना, डॉटेड कलर का दिखाया गया है, ये बेसिकली क्या है, इन सभी चीज़ों का मिक्सचर होता है। इसके अलावे आप चाहो तो यहाँ पे कुछ जो है ना एक्स्ट्रा रेजिन वगैरह भी मिला सकते हो, ठीक है, मिला दिए। अब क्या करते हैं, इसको हम लोग रिवर्स कर देते हैं। अब इसको मैंने रिवर्स कर दिया, देखो यहाँ पे कहा गया है that reverse किया गया है, ठीक है, रिवर्स दी बॉक्स, बॉक्स को मैंने रिवर्स कर दिया, dump box को रिवर्स कर दिया। जैसे मैंने रिवर्स करा ना, क्या होता है ना, वो जो आपका जो भी मोल्डिंग मटेरियल है, जिसमें आपका सिलिका सैंड है, फिनोलिक रेजिन है और अल्कोहल है, ये जस्ट इसके ऊपर ना एक लेयर जैसा जम जाता है। देखो ऊपर में क्या बन जाता है, एक लेयर यहाँ पे बन जाता है, ऊपर में एक मेरा लेयर बन गया। देखो इस तरह से एक लेयर मेरा यहाँ पे बन गया, जो मैं रेड कलर से यहाँ दिखा रहा हूँ, ठीक है। मेटालिक जो पैटर्न है ना, उसके ऊपर में एक लेयर मेरा बन गया। ओके सर, लेयर यहाँ पे बन गया। अब लेयर बन जाने के बाद यहाँ मेरा क्या हो जाता है, एक पार्ट मेरा निकला। जैसे देखो समझ लो कि कुछ मेरा इस तरह से हुआ, एक पार्ट ऐसा, इस तरह से एक पार्ट मेरा मिला, ऐसा एक पार्ट मिला। सिमिलरली हम लोग फिर से इसी प्रोसेस के थ्रू और एक पार्ट बनाएंगे और ये दो पार्ट इधर से मिल जाएगा, इधर से भी मिलेगा, ये मेरा और एक पार्ट मिला। अब इन दोनों पार्ट को मिला देंगे क्लैंप के थ्रू। यहाँ पे मान लो बीच में यहाँ पे क्लैंप लगा देंगे, नीचे में हम लोग मान लेते हैं क्लैंप लगा देंगे, ये मेरा क्लैंप लग गया, क्लैंप के थ्रू दोनों को पकड़ लिए और ये मेरा केविटी जैसा बन जाएगा। क्या बन जाएगा, मेरा केविटी जैसा बन जाएगा, सिलेंड्रिकल टाइप से बन जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, molten metal डालेंगे, क्योंकि यहाँ पे बस एक सेल जैसा है, एक सेल जैसा ही बना है, जो रेड कलर का सेल देख सकते हैं यही सेल है, बाकी अंदर में तो केविटी है, अंदर मैंने क्या केविटी है, समझ आया कि नहीं, अंदर मेरा केविटी है। तो क्योंकि मैंने सिर्फ सेल निकाला, ये जो सेल है ना, ये सेल, यही सेल को, ये जो सेल है ना बेसिकली इसी सेल को, दो सेल को मैंने लिया, जोड़ दिया, अंदर मेरा केविटी है, क्योंकि ये जो हॉट मेटल देख रहे हो ना, मेटल का पैटर्न, इसको मैंने बाहर कर दिया, इसका कोई यूज नहीं है, ठीक है। जो ये मेरा मेटल था इसको मैंने तोड़ के हटा दिया, सिर्फ मेरा सेल कम है, दो सेल को मैंने लिया, जोड़ा और उस जो केविटी के अंदर हम लोग molten metal आपका फिल कर दिए, पोर कर दिए। अब जो भी आपको जिस तरह का आपको फाइनल प्रोडक्ट चाहिए, चाहे वो कास्ट आयरन का चाहिए, एल्युमिनियम का चाहिए, किसी का भी चीज़ चाहिए, उसको आप मेल्ट किए, मेल्ट करने के बाद उसको डाल दिए। डालने के बाद आफ्टर सॉलिडिफिकेशन के बाद आपको क्या करो, ये जो सेल है ना, ये जो mold आपने बनाया, इसको आप लोग को तोड़ना पड़ेगा।
गॉट इट माय पॉइंट नहीं? आपने तोड़ के और फाइनल मुझे प्रोडक्ट मेरा मिल गया, जो कि फाइनल प्रोडक्ट कैसा मिलेगा, कुछ इस तरह से आप लोग को एकदम सॉलिड पे शेप में मिल जाएगा। ऐसा सॉलिड शेप में आपको फाइनल प्रोडक्ट जो है वो मिल जाएगा। This is called your final product. Final product आपको यहाँ मिल गया। तो सेल को भी मैं बाद में मैं तोड़ दिया। तो ये होता है मेरा shell mould casting. नाम से समझ गए होंगे मैं बार बार सेल का यूज कर रहा हूं। सेल क्या होता है सर जी, वो जो आपका है जिसमें हम लोग dump box में जो मोल्डिंग मटेरियल होता है ना, वही क्या होता है, चूंकि ये मेरा हॉट आपका मेटल होता है, जो आपका मेटल यहाँ पे यूज किया ना मेटालिक पैटर्न है, वो हॉट होता है, ठीक है। ये शेप कोई भी शेप आप ले सकते हो, ठीक है, शेप चेंज हो सकता है जिस तरह का आपको बनाना। मान लो मुझे कुछ इस तरह से रेक्टेंगल बनाना है, कुछ रेक्टेंगल बनाना है, तो उसको मैं दो भाग में बनाऊंगा, पहले एक भाग में इधर बनाया, दूसरा भाग में इधर बनाया। तो इस बार पैटर्न कैसे यूज करेंगे हम लोग, पैटर्न यूज करेंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। ये मेरा हो जाएगा क्या, मेटालिक पैटर्न, ये मेरा हो गया मेटालिक पैटर्न हो गया, ठीक है, ये मेरा मेटालिक पैटर्न हो गया। अब इसको dump box में यहाँ पे डाल दिया जाएगा, तो मान लेते हैं dump box में डालेंगे तो रिवर्स कर देंगे तो कुछ इस तरह से आ जाएगा, रेक्टेंगल आ जाएगा, फिर है और यहाँ पे भी रेक्टेंगल आ जाएगा, और उसके जस्ट ऊपर में एक लेयर जैसा मेरा जम जाएगा, लेयर जैसा जम जाएगा, किसका, मोल्डिंग मटेरियल का, तो लेयर जैसा जम गया इसके, और चारों तरफ क्या आ जाएगा, लेयर जैसा एक जम जाएगा, ये लेयर जैसा जम जाएगा। फिर हम लोग क्या करेंगे, एक पहला पार्ट इधर वाला लेंगे, दूसरा पार्ट इधर वाला, दो बनाएंगे, और अंदर में तो मेरा खाली रहेगा, क्योंकि ये जो इसके नीचे है ना मोल्डिंग मटेरियल, मान लेते हैं मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, ब्लैक कलर से यहाँ पे फिल कर दे रहा हूँ। ये मेरा मेटल था, जैसे यहाँ पे मेटालिक पैटर्न था, मेटालिक पैटर्न था, तो इसको मैं तो तोड़ ही दूंगा, इसको मैं क्या करूंगा, पूरी तरह से इसको ब्रेक डाउन कर दूंगा, इसको तोड़ दूंगा, तोड़ के हटा दूंगा। ऊपर में जो आपका रेड कलर का ना, वही आपका बचेगा, यही आपका बचेगा, जो बेसिकली सेल है, सेल है किसका, मोल्डिंग मटेरियल का सेल है। तो यही सेल को मैंने दो रखा, दो सेल रखा, अंदर मेरा केविटी बन गया, ठीक है, केविटी बन गया, और केविटी के अंदर हम लोग क्या करेंगे, डाल देंगे molten metal, जिस जो भी आपका प्रोडक्ट आपको चाहिए रेक्टेंगल टाइप से। और फाइनल मुझे क्या होगा, इस सेल को ब्रेक डाउन करके तो तोड़े यहाँ पे mold को, ठीक है, तोड़ के फिर मुझे फाइनल प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो दिस इज द प्रोसेस. तो ये मेरा हो जाता है क्या, shell mould casting. इसको यूज किया जाता है, काफ़ी अच्छा accuracy मिलता है, ठीक है, गुड accuracy मिलता है, सरफेस फिनिश भी काफ़ी अच्छा मिलता है, समझ आए। इसीलिए ये जो आपका न्यू Casting टेक्निक है इसको अडॉप्ट करा गया था, क्योंकि इसमें सरफेस फिनिश और accuracy दोनों मुझे काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, दैट इज वाई इसको हम लोग अडॉप्ट किए थे, समझ आए। ये आपका हो गया। चलिए अब मैं यहाँ पे जो जो चीज़ आप लोग को बताया उन सभी चीज़ों को बताते हुए चलता हूँ। चलिए यहाँ से हो गया ये सभी चीज़ आप लोग समझ गए होंगे। ये तो सेल आप समझ लेना, ये सेल बेसिकली किसका बात कर रहा है, ये आपका mold है और ये आपका सैंड बॉक्स है। सेल मतलब समझना, जैसे कि मान लेते हैं रेड कलर से मैं आपको दिखाता हूँ कि इस तरह से सेल होगा, ऐसे कुछ रहेगा इसके अंदर का सेल, ठीक है। एक सेकंड थोड़ा बाहर में ही मैं कर देता हूँ, ठीक है। ये आपका चारों तरफ ना सेल रहेगा, एक सेकंड, ऐसा कुछ रहेगा, ऐसे कुछ रहेगा और ऐसा कुछ रहेगा, ठीक है, ऐसा कुछ रहेगा सेल। और इसी के अंदर हम लोग क्या किए, molten, molten metal को फिल यहाँ पे किए। समझ आया कि नहीं? चलिए इतना चीज़ हो गया। तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखो ना, इसको देखो, मैं दस तरह का फिगर लाऊं, ये तो मैं आपने खुद से बनाया हूँ, आप चाहो तो आपको नेट में इस तरह का ढेर सारा फिगर मिल जाएगा, आप इससे भी पकड़, समझ सकते हो। आपने यहाँ पे क्या करा, सबसे पहले देखो यहाँ पे सैंड वगैरह है और ऊपर में यहाँ पे क्लैंप वगैरह कर दिए, ये आप उसको रिवर्स कर सकते हो डायरेक्ट भी। ये देखो हॉट पैटर्न लिया गया ना, यहाँ पे हॉट पैटर्न लिया गया है, ठीक है। यहाँ पे dump box यही है आपका dump box. फिर इसको हैंडल से इसको पकड़ा गया, इस पैटर्न को, हॉट पैटर्न को, जो रेड कलर का हॉट पैटर्न दिख रहा है इसको पकड़ा गया। नीचे में आपका सैंड है, बेसिकली ये मोल्डिंग मटेरियल है जिसमें डाला गया सब चीज़, ठीक है। और उसके बाद इसको देखो रिवर्स करा गया, रिवर्स करा गया तो देखो यहाँ पे नीचे में आ गया आपका क्या, जो हॉट पैटर्न है वो नीचे में आ गया, और ऊपर में देख सकते हो this is your sand, sand इसके जस्ट ऊपर में आ गया। और इसके बाद क्या आता है, लेयर आ जाता है। देखो लेयर जैसा यहाँ जम गया ना, यहाँ फिर से इसको घुमा देता है। देखो एक एक जैसा येलो कलर का डीप येलो में एक लेयर मेरा बन गया, यहाँ पे एक लेयर मेरा बन गया। इसके बाद क्या करते हैं हम लोग, इसको हटाते हैं, पिन के थ्रू हटा सकते हैं, इजेक्ट कर सकते हैं। इजेक्ट करके ये मेरा एक मेरा क्या हो गया, सेल जैसा निकल गया, सेल मेरा जैसा निकल गया। अब निकलने के बाद क्या करें, दो सेल यहाँ बनाएं और दोनों सेल को दोनों जगह पे रखें, ठीक है। यहाँ पे मोल्डिंग सैंड फिर डालें, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे मोल्डिंग सैंड डाला जाता है, दोनों को रखने के बाद, और फिर यहाँ पे molten metal यहाँ पे पोर करते हैं, और molten metal पोर करने के बाद ये सॉलिडिफिकेशन हो गया, सॉलिडिफाई हो गया, पूरी तरह से भर गया। अब भरने के बाद ये जो मेरा सैंड है ना, ये जो सैंड डाला गया, ये जो मेरा सैंड है, एक सेकंड इसको मैं कहाँ से दिखाऊंगा, व्हाइट कलर से दिखाता हूँ, नजर आएगा आपका। ये जो सैंड है ना, ये जो सैंड है ये पूरा फिल करा गया व्हाइट कलर से, इसको मुझे ब्रेक ब्रेक डाउन करना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे सैंड को मैंने तोड़ा ना, mold को तोड़ रहे हैं कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे तोड़ने के बाद जो इसके अंदर देखो उसी शेप का आपको यहाँ पे नजर आ रहा है आपका फाइनल प्रोडक्ट, सेम उसी शेप का यहाँ पे फाइनल प्रोडक्ट मिल गया, फिनिश प्रोडक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करें, इसके जो इस तरह से मेरा mold था उस mold को मैंने ब्रेक डाउन करा, तोड़ा, ठीक है, जो सैंड का बनाया गया था, समझ आया। तो सिमिलरली यहाँ पे भी वही मैंने बताया कि यही सैंड जो सैंड बॉक्स है ना, इसको मुझे तोड़ना पड़ेगा, इसी को कहा जाता है, इसीलिए आप ये भी समझ सकते हो, इसीलिए इसको कहा जाता है क्या भाई, ये मेरा टेम्प्रोरी mold होता है। तो ये मेरा mold कैसा हो गया, जो बॉक्स बनाया इसको मुझे टेम्प्रोरी mold हो गया, टेम्प्रोरी mold हो गया, ठीक है, mold हो गया, क्योंकि इसे मुझे ब्रेकडाउन मुझे करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए ये चीज़ हो गया। तो इस फिगर से भी आप इस चीज़ को फील कर सकते हो, समझ सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके बारे में सब कुछ कहा गया है दैट इसमें हाई accuracy या सरफेस फिनिश काफ़ी अच्छा मिलता है, ठीक है। फिर कहा गया है ये it is an expensive process not for large size casting. तो इसको छोटा छोटा जो होता है ना उसके Casting के लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं, तो बड़े बड़े Casting के लिए नहीं यूज़ करते हैं। तो Casting साइज मिनिमम यहाँ पे पूरा लिख ही देते हैं, ये बेसिकली एम आई एम जो है ना मिनिमम है, ठीक है। ये क्या, ये आपका मिनिमम है, मिनिमम। तो यहाँ पे it is expensive process, that is why not use for large size casting. इसको हम लोग यूज करते हैं मिनिमम। अच्छा ये नीचे में देखना, ध्यान देना, minimum thickness of the section that can be cast up to कितना तक भाई, चार एम एम तक। इस दो लाइन का ध्यान रखना यहाँ पे, ठीक है। पहली बात कि ये मेरा एक्सपेंसिव होता है, लार्ज साइज Casting के लिए नहीं यूज करते। मिनिमम, मिनिमम साइज Casting कितना, अप टू फोर एम एम के लिए हम लोग इसको स्पेशली यूज किया जाता है। समझ आया मेरी बात की नहीं, इस चीज़ का ध्यान रखना है। यहाँ पे मैं कोमा लगा देता हूँ, ठीक है। Minimum thickness of the section that can be cast is up to four M M, ये इसीलिए इसको यूज किया जाता है। समझ आए। चलिए यहाँ से ये चीज़ आप लोग को क्लियर हो गया होगा। चलिए।